अपने पसंदीदा शो के Full Episode देखने के लिए अभी डाउनलोड करें Dangal play ऐप।
Prem Bandhan.
मैं चाहता हूं कि आज शाम को मैं हर्ष को अपने साथ घुमाने ले जाऊं उसकी फेवरेट जगहों पर। I am sure पापा के हर्ष भी बहुत खुश होगा।
क्या आप बता सकते हैं किसने खरीदी है?
ये साड़ी तो स्पेशल डिजाइनर साड़ी है। आप चिंता मत कीजिए, मैं कल सुबह बिल की कॉपी आपके घर पे पहुंचा दूंगा।
बहुत बर्दाश्त कर लिया मैंने हर्ष, अब और नहीं। मेरे परिवार और मेरा बिजनेस मैं तुझे कुछ बर्बाद नहीं करने दूंगा।
जानकी सावित्री का स्वरूप है, वो अपने पति को मौत के मुंह से निकाल के लेकर आएगी।
सुनिए, शिखर आपसे कुछ बात करना चाहता है।
बोलो शिखर।
डैड, आपने कहा था ना सबूत लेके आइए। डैड, मैं सबूत लेकर आया हूँ।
ये क्या है?
डैड, हर्ष भाई पे हमला करने वाले का चेहरा नहीं देखा था हर्ष भाई ने, सिर्फ साड़ी का पल्लू देखा था। और वैसी ही एग्जैक्ट सेम साड़ी जैसी जानकी भाभी ने उस दिन पहनी थी, सेम साड़ी इस शॉप से खरीदी गई है। ये ये बिल उसी साड़ी का है। डैड, ये
इसका कोई मतलब नहीं है। अरे किसी ने जानकी जैसी साड़ी दुकान से खरीदी, इसलिए तुम कह रहे हो कि जानकी ने हर्ष को धक्का नहीं दिया। नॉनसेंस।
जानकी निर्दोष है। जो साड़ी हमने जानकी के लिए खरीदी थी वो हमने हमारे लिए खास बनवाई थी, इसलिए वैसी दूसरी साड़ी हो ही नहीं सकती। इसका मतलब किसी ने
सेम साड़ी बनवाई है, एग्जैक्ट सेम।
अरे तुम दोनों बकवास कर रहे हो।
डैड,
अरे सुनो मेरी बात यार, अरे दोनों साड़ी का डिजाइन एक तरह का होना ये कोइंसिडेंस भी हो सकता है।
मुझे नहीं लगता डैड। डैड, मैंने खुद उस शॉप की सी C T V footage check करी है, जिस किसी इंसान ने भी ये साड़ी खरीदी है मैं उसका चेहरा नहीं देख पाया, चेहरा मास्क से कवर्ड था। पर माँ और दादी के साड़ी खरीदने के बहुत देर बाद वो इंसान वहां पर आया ये साड़ी खरीदने। इनफैक्ट शॉप बंद होने वाली थी तब जाकर वो इंसान आया। डैड डैड मुझे ऐसा लगता है कि जानकी भाभी को फंसाया जा रहा है। जिस किसी इंसान ने भी ये गंदी हरकत करी है उसे ये आइडिया था कि जानकी भाभी मकर संक्रांति वाले दिन कौन सी साड़ी पहनेंगे, तभी एग्जैक्ट सेम साड़ी खरीदी गई ताकि हर्ष भाई को धक्का देकर जानकी भाभी पर ये इल्जाम लगाया जा सके कि उन्होंने धक्का दिया। Dad, please try and understand, please.
इसका मतलब हर्ष की जान को खतरा है।
और भाभी पता नहीं वो किस हाल में होंगी माँ। लेकिन अब अब जाकर मैं भाभी को लेकर आता हूँ। मैं हर्ष भैया के साथ जाता हूँ डैड, और जानकी भाभी को लेकर आता हूँ।
Stop it, stop this nonsense Shikhar. जल्दबाजी कभी नहीं करते। तुम्हारे पास कोई सबूत नहीं है, सिर्फ हवाई बातें हैं तुम्हारे पास। जब तक उस इंसान का पता नहीं लगता है जिसने हर्ष को धक्का दिया था, जानकी इस घर में वापस नहीं आएगी।
डैड, आपके पास क्या ठोस सबूत है कि ये सब काम जानकी भाभी ने किया था? अरे हर्ष भाई खुद बता रहे हैं कि उन्होंने चेहरा नहीं देखा डैड। कोई बहरूपिया भी तो हो सकता है ना। जानकी भाभी को बेनिफिट ऑफ डाउट देना पड़ेगा डैड आपको, क्योंकि जैसे आपको लगता है कि ये काम जानकी भाभी ने किया, मुझे और माँ को नहीं लगता है कि ये काम जानकी भाभी ने किया।
शिखर बिल्कुल सही कह रहा है, जानकी ऐसा कर ही नहीं सकती, सपने में भी नहीं। बेचारी को पहले ही बहुत सजा मिल चुकी है, अब और नहीं।
और इसलिए डैड अब मैं हर्ष भाई के साथ जा रहा हूँ और जानकी भाभी को वापस लेकर ही आऊंगा। हर्ष भाई, हर्ष भाई कहाँ हो मेरे भाई? ओ मेरे प्यारे भाई जल्दी आओ, कहाँ हो?
अरे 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 शिखर, क्या हुआ, इतना खुश क्यों है?
रूही रूही, मैंने जानकी भाभी को निर्दोष प्रूफ कर दिया, अब उन्हें लेने जा रहा हूँ उनके साथ, हर्ष भाई के साथ। हर्ष भाई कहाँ है? हाई फाइव दे, वेरी गुड।
शिखर,
दादी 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 दादी, मैंने जानकी भाभी को पापा के सामने निर्दोष प्रूफ कर दिया है। अब बस दरभंगा जा रहा हूँ उन्हें लेने अपने हर्ष भाई के साथ, लेकिन वो दिख नहीं रहे हैं। हर्ष भाई आ जाओ, बहुत अच्छी खबर है।
हे बेटा, हर्ष और राजेश दोनों एक साथ गए। कल राजेश ने ना हर्ष को बहुत जोर से डांट दिया था, बहुत झगड़ा किया था उसने, तो वो उसे मनाने के लिए, उसके साथ समय बिताने के लिए अपने साथ लेके गया है ताकि झगड़ा खत्म हो जाए।
वो दोनों साथ में?
हाँ बेटा।
मुझे नहीं लगता कि राजेश भैया हर्ष भाई के साथ अपना झगड़ा खत्म करने के लिए ये सब करेंगे। जरूर कुछ गड़बड़ है।
शिखर, तुझे क्या लगता है कि तुझे मैं अपना खेल खराब करने दूंगा? हर्ष और जानकी अब सिर्फ तेरे सपनों में आएंगे, जिंदगी में नहीं, घर में भी नहीं।
पीहू, पार्थ, नाश्ता रेडी है, आ जाओ।
वंदना भाभी, राजेश भैया कहाँ लेके गए हैं हर्ष को?
मुझे नहीं पता शिखर, मुझे बता के नहीं गए।
अच्छा, आपको बताकर नहीं गए। वो पूरी रात घर से बाहर रहे हैं और आपको पता ही नहीं वो कहां पर है। भाभी क्या छुपा रही हैं आप?
शिखर, ये कैसे बात कर रहा है तू बहू से? मैंने बताया ना बेटा कि वो दोनों साथ में गए हैं, आ जाएंगे।
भाभी, मेरा भाई घर में नहीं है। मैं जानता हूं आप जानकी भाभी से नफरत करती है। जब हर्ष भाई को कमरे में बंद किया था तो बहुत खुश हुई थी आप, इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूं, मुझे बताइए राजेश भाई हर्ष भाई को लेकर कहाँ गए हैं? कहाँ गए हैं भाभी?
शिखर, ये कोई तरीका नहीं है अपनी बड़ी भाभी से बात करने का। घर की मर्यादा संस्कार सब भूल गया है तू।
संस्कारों और मर्यादा से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है घर वालों की सलामती। दादी
एक मिनट, बस बहुत हो गया। मैं सच में नहीं जानती शिखर कि वो दोनों कहाँ गए हैं, और अगर वो दोनों कहीं गए भी हैं तो क्या हो गया, भाई हैं, जा नहीं सकते।
शिखर, अभी के अभी अपनी भाभी से माफी मांग।
सॉरी।
शिखर सही कह रहा है, यहाँ हर्ष के बहुत दुश्मन है और राजेश तो हर्ष से बहुत नफरत करता है। वो हर्ष के साथ कुछ भी कर सकता है।
राजेश, मैंने तीन राउंड शॉक दिए हैं।
और दो।
Don't be silly Rajesh, वो मर जाएगा। राजेश क्या कर रहे हो?
देख रहे हो ना इसके मुंह से आवाज आ रही है अब तक। कहा था ना तुम्हें जिंदा लाश चाहिए मुझे। इसे जिंदा लाश बना दो, इसके मुंह से एक आवाज नहीं आनी चाहिए।
राजेश इसमें खतरा है, ये मर जाएगा। Rajesh, what what are you doing Rajesh? Are you mad?
ज्यादा खतरे के लिए ज्यादा पैसे दे रहा हूं तुम्हें, आवाज नहीं आनी चाहिए इसकी।
भाभी आप सही थी भाभी। मैं उस साड़ी की दुकान पर गया था जिस साड़ी की दुकान पर आपने जाने के लिए बोला था। वहां जाके पता चला कि जैसी साड़ी आपने पहनी थी मकर संक्रांति वाले दिन, सेम साड़ी सेम किसी और ने भी वहां से ली है। पर गुड न्यूज ये है भाभी कि एटलीस्ट इससे ये प्रूव हो जाता है कि आप निर्दोष हैं।
हे भगवान, thank you, आपने हमारी प्रार्थना सुन ली। अब शिखर, हर्षी ठीक है ना? नहीं, हमने तुम्हें बहुत बार फोन किया पर तुम्हारा फोन ही नहीं लग रहा था। घर में सब ठीक है ना?
अब मैं भाभी को कैसे बताऊं कि हर्ष भैया मिसिंग है?
क्या वो तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे हो? कल जब हमारी उनसे बात हुई थी तो उसके बाद उनके साथ कोई घटना दुर्घटना तो नहीं हुई है? क्योंकि हमें बहुत अजीब सा फील हो रहा है, कुछ घबराहट सी हो रही है। बताओ ना, वो ठीक है ना? बोलो ना शिखर, चुप क्यों हो?
पता नहीं मैं आपको कैसे बताऊं, पर
कैसे बताऊं मतलब?
कल रात से ही हर्ष भाई और राजेश भैया दोनों मिसिंग है।
क्या?
मैंने अपने सारे फार्म हाउसेस, सारे गेस्ट हाउसेस हर जगह चेक कर लिया है, वो दोनों कहीं भी नहीं मिल रहे। इनफैक्ट भाभी, राजेश भैया का फोन भी ऑफ है। भाभी मैं जानता हूँ कि राजेश भैया को आप पसंद नहीं है, वो नहीं चाहते कि आप घर वापस आए। सब बोल रहे हैं कि हर्ष भाई के साथ बॉन्डिंग करने गए हुए हैं वो कहीं पर। ऑनेस्टली भाभी, मुझे ये बॉन्डिंग वाली बात बकवास लग रही है। पर क्या करें, वो कहीं मिल भी तो नहीं रहे ना।
ऐसा मत बोलो शिखर, हम हमारा मन पहले से बहुत घबरा रहा था। और, और एक काम करते हैं, हम हम उनका फोन ट्राई करते हैं। तुम लोग प्लीज उनको ढूंढो और तुम भी उनका फोन ट्राई करो। हे भगवान, उनके साथ कुछ अनहोनी नहीं होनी चाहिए।
मैंने कहा तुम्हें रुकने के लिए।
राजेश अभी और शौक नहीं दे सकते, ये सह नहीं पाएगा। राजेश भाई है तुम्हारा,
भाई नहीं, प्यारा भाई। दिखाई दिया कुछ? सिर्फ बेहोश होना काफी नहीं है, इसे और शौक दो।
और शौक नहीं दे सकते राजेश। ऐसा करने से ये आदमी ब्रेन डेड हो सकता है।
मर जाएगा
पूरी तरह नहीं, लेकिन एक जिंदा लाश की तरह बन जाएगा।
मतलब जिंदा रहेगा।
ये सिर्फ जिंदा रहेगा। ऐसे जिंदा रहने में क्या अच्छा है?
अच्छा। <laughs> अरे पागल, अच्छा नहीं बहुत अच्छा। हर्ष शास्त्री एक जिंदा लाश बनकर रहेगा, न सुन सकता है न बोल सकता है, सिर्फ मशीनों के सहारे जिंदा है। फिर मेरे बाप का वो सपना भी मिट्टी में मिल जाएगा। मेरा बाप सपना देखता है ना कि हर्ष को सारा बिजनेस दे देगा, सारा बिजनेस सब मेरे पास वापस आ जाएगा।
तू पूछता है कि क्या अच्छा है? हाँ, जितना कहा है उतना करो। सिर्फ एक छोटी सी बात का ध्यान रखना, मर ना जाए। हुँ? मेरा भाई है, बहुत प्यार करता हूं इसे।
आप और शौक दोगे?
नहीं, इनकी पट्टियां ढीली कर दो, जब इसे होश आए तब बता देना।
पता नहीं कहाँ है वो दोनों, पर किसी भी फार्म हाउस पे तो नहीं है।
बेटा कहीं वो जानकी के यहाँ तो नहीं चले गए?
नहीं दादी, मेरी भाभी से बात हुई थी, हर्ष भाई वहां पे नहीं है। बहुत हो गया दादी, मैं पुलिस को इन्फॉर्म करूंगा, वो राजेश भैया की लोकेशन पता करने की कोशिश करेंगे, शायद ट्रेस हो जाए। हाँ दादी।
रुको शिखर। शिखर, राजेश हर्ष का भाई है, वो उसके साथ कुछ गलत नहीं कर सकता है।
तो फोन का जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं हमारे डैड? हम सब जानते हैं राजेश भैया बहुत गुस्सैल है। मैं ये नहीं बोल रहा कि राजेश भैया हर्ष भाई को मार देंगे, पर कुछ तो गड़बड़ है डैड।
शिखर।
नहीं डैड, इस बार नहीं रुक पाऊंगा मैं। You know what dad, Janaki भाभी हमेशा बोलती है कि हमें हर्ष भाई नहीं हर्ष भाई की रेपुटेशन की चिंता है, पर इस बार मैं हर्ष भाई को बचाने जाऊंगा। मुझे नहीं परवाह इस रेपुटेशन वगैरह की डैड।
शिखर, तुझे जो करना है कर, आज हर्ष को ढूंढने के लिए जो कर सकता है कर। हमको हमारा हर्ष सही सलामत वापस चाहिए बस।
सविता, तुम पागल हो गई हो क्या? हम दुनिया को कैसे बता सकते हैं हर्ष की हालत क्या है? शिखर तुम
बस कीजिए आप। अगर आज आपने शिखर को रोकने की कोशिश की ना तो आप अपनी पत्नी को खो देंगे, कह दे रहे हो। अगर हर्ष को कुछ हो गया ना तो आप अपने आप को खत्म कर देंगे।
मैं पुलिस को फोन करता हूँ, शायद वो राजेश भैया के फोन के लोकेशन ट्रेस कर सके। Thank you. वहाँ मैंने कंप्लेन कर दी है, शायद दो घंटे में हमें लोकेशन का आइडिया लग जाएगा।
जानकी जी, ये सभी दवाई और इंजेक्शन चाहिए, प्लीज जल्दी से मंगवा दीजिए। जानकी जी, आप सुन रही हैं मैंने क्या बोल रहा हूँ?
सर आप हमें बताइए, वैसे भी उनके लिए उनकी फैमिली से इंपॉर्टेंट लोग कोई और है।
डॉक्टर, ये इंजेक्शन हम पहले लेकर आ गए थे।
गुड़िया,
हर्षी, हर्षी कहाँ है आप?
गुड़िया मुझे मुझे बचा लो गुड़िया।
हर्षी, आप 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 पहले बताइए आप कहाँ हैं और ये किसके नंबर से फोन करें आप हमें?
नर्स नर्स का फोन है गुड़िया।
हर्षी हमें ये बताइए, आप आपके साथ कोई है? रा, राजेश भैया कहाँ है, कुछ पता है आपको? हर्षी आप बिल्कुल मत घबराइए, आप बिल्कुल मत डरिए, और ज्यादा घबराहट हो तो सीधे अपनी गुड़िया को फोन करिए, हम आते हैं आपके पास। आप बस इतना बताइए आप कहाँ हैं अभी?
गुड़िया, राजेश राजेश भैया, राजेश भैया यहाँ यहाँ पर यहाँ पर लेकर आया। राजेश भैया मुझे बहुत मार रहे हैं। यहाँ पर यहाँ यहाँ डॉक्टर भी, नर्स भी है। गुड़िया मुझे बुरे सपने के बारे में मैं तुमको बता रहा था ना, वो हो रहा है मेरे साथ।
ए, ए, एक मिनट, आपने भी बोला ना कि नर्स है आपके आसपास, है ना? तो आप किसी हॉस्पिटल में तो नहीं है?
गुड़िया मैं नहीं नहीं फार्म फार्म
फार्म हाउस? और हमने तो आपका फार्म हाउस ही नहीं देखा। हर्षी आपके आसपास कौन है? कु, कुछ बताइए हमें, कुछ गाइड करिए, हम हम अभी आपके पास पहुंचते हैं। क्या है आपके पास? देखिए आसपास, देखिए कौन लोग हैं आपके आसपास, कुछ तो बताइए हमें।
बरगद का पेड़ है और
हर्षी और और सोचिए और और बताइए।
मन, मन, मंदिर भी है यहाँ पे। गुड़िया मुझे बचा लो, जल्दी से आ जाओ।
हर्षी आपकी आवाज को क्या हो रहा है? क्या कर रहे हैं वो लोग आपके साथ?
गुड़िया मुझे शौक शौक दे रहे, शौक शौक दे रहे। गुड़िया जल्दी आ जाओ, मुझे बहुत दर्द हो रही है गुड़िया।
हर्षी हर्षी आप ठीक है? अच्छा सुनिए, हमें हमें अभी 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 ट्रेन की आवाज सुनाई दी है, वहाँ वहाँ कोई स्टेशन है क्या? आसपास स्टेशन है? हेलो
दीप, दी सब ठीक तो है ना?
जानकी, कहाँ जा रही हो पापा को इस टाइम छोड़कर?
माँ, आपने ही कहा था ना ससुराल में निभाना, वही कर रहे हैं।
पर तुम तो माँ प्लीज।
हम्म, सो गया हर्ष। आजा, दवाई नहीं आज दांत।
Eight two four seven two three six, ये तो जानकी का नंबर है।
इतनी जान कहां से आ गई तेरे अंदर? इतनी हिम्मत के तूने तूने जानकी को
मैं आपका भाई हूँ रे भैया। मुझे
Prem Bandhan,
तेरी इतनी हिम्मत कहां से हो गई हर्ष? कहां से इतनी जान आ गई तेरे अंदर? हाँ, तूने जानकी को फोन कर दिया। मुझे गुड़िया के पास जाना है। मेरी एक बात कान खोल के सुन मेरे भाई, कि वो जानकी हमारी जिंदगी से चली गई है और आज के बाद मैं तेरा भी वो हाल करूंगा। तू घर में तो रहेगा, लेकिन घर के एक कोने में फर्नीचर की तरह पड़ा हुआ सड़ेगा तू। शौक दो।
नहीं नहीं,
अरे करो यार,
राजेश भैया नहीं नहीं, नहीं भैया, मैं आपका भाई हूँ रे भैया। मुझे मुझे गुड़िया के पास जाना है। आप गुड बॉय हो ना, गुड बॉय हो, बैड बॉय क्यों बन रहे हो रे भैया?
इधर आओ। शौक दो इसे, शौक दो।
मुझे मुझे गुड़िया के पास जाना है।
सुन रहे तू? आवाज आ रही है इसके मुंह से, सुन रहा है ना? जिंदा लाश का मतलब समझाऊं? समझाऊं तुझे? दे जल्दी और शौक दे इसे।
लेकिन और शॉक देने से ये मर सकता है।
सुन मेरी बात, क्या चाहता है तू? ये मरे या तू? हाँ? बहुत दिमाग खराब हो गया है, जो बोला है कर, चल।
राजेश भैया, गुड़िया मुझे बचा लो प्लीज, गुड़िया मुझे बचा लो प्लीज।
दुर्गा माँ सबसे शक्तिशाली होती है, संसार की हर माँ को शक्ति देती है, बुराई का नाश करती है और अच्छाई की हमेशा रक्षा करती है।
Prem Bandhan.
हम हर्षी तक कैसे पहुंचे, वो कहाँ है हमें ये तक नहीं पता।
माँ, आप मुझे हर साल फैंसी ड्रेस में दुर्गा माता ही क्यों बनाती हैं?
क्योंकि बेटा दुर्गा माँ सबसे शक्तिशाली होती है, संसार की हर माँ को शक्ति देती है, बुराई का नाश करती है और अच्छाई की हमेशा रक्षा करती है।
गुड़िया मुझे बचा लो, जल्दी से आ जाओ। गुड़िया मुझे जल्दी से बचा लो।
हमारे हर्षी।
डैड, जानकी भाभी बोल रही थी कि हर्ष भाई रो रहे थे।
मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, पर मुझसे गलती हो गई, मुझे हर्ष को नहीं भेजना चाहिए था।
मैं पता करती हूँ कि वो फार्म हाउस कहाँ है।
ध्यान से देख लो ये फोटो। हाँ, मुझे लगता है लड़की जरूर आएगी। बाहर आए तो पकड़ के मेरे पास ले आना।
मैंने कहा ना मेरी गुड़िया को कुछ नहीं करना, मैंने कहा ना मेरी गुड़िया को कुछ मत करना।